बिहार में सियासी उठापटक की राजनीति के बीच भाजपा लोकसभा चुनाव से पहले खुद को हर हाल में मजबूत बनाने में जुटी हुई है। यही वजह है कि भाजपा की तरफ से एन डी ए के पुराने साथियों को वापस से साथ आने के लिए बुलावा भेजा जा रहा है। इसी कड़ी में लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan को अपने पाले में लाने के लिए भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने बुलावा भेजा है। इतना ही नहीं, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय भी नई दिल्ली स्थित चिराग के आवास पर उनसे मुलाकात किए। दोनों ने एक साथ डिनर भी किया और इसी दौरान इनका एन डी ए में शामिल होने का डील भी फाइनल हो गया। दरअसल अठारह जुलाई को दिल्ली में होने वाली एन डी ए की बैठक में chirag paswan को हर हाल में भाजपा शामिल करना चाहती है। यही वजह है कि भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने jp nadda के तरफ से chirag paswan को लेटर लिखकर बुलावा भेज दिया है। इस लेटर में लिखा गया है, chirag paswan जी, आशा है आप सकुशल होंगे। आपकी पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की अहम साथी है। एन डी ए के महत्वपूर्ण साथी दल के रूप में आप आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में एन डी ए सरकार द्वारा देश के विकास को गति देने वाली सेवा, सुशासन और गरीब कल्याण की यात्रा के प्रमुख सहयोगी भी हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में एन डी ए सरकार ने पिछले नौ वर्षों में देश के बहुआयामी विकास को नई ऊंचाई प्रदान की है। एन डी ए सरकार में गरीब कल्याण, सांस्कृतिक गौरव की पुनर्स्थापना, आर्थिक प्रगति, देश की रक्षा और सुरक्षा, विदेश में भारत की मजबूत साख सहित अनेक क्षेत्रों में उल्लेखनीय कार्य हुए। एन डी ए सरकार ने पिछले नौ वर्षों में सेवा और सुशासन की वास्तविक परिकल्पना को साकार किया है। इसका परिणाम है कि प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में अमृत काल का भारत विजन दो हज़ार सैंतालीस के नए सपनों को लेकर देश के विकास की यात्रा को जन भागीदारी और जनविश्वास के साथ आगे बढ़ा रहा है। इसके अलावा नड्डा ने अपने लेटर में लिखा है कि आगामी अठारह जुलाई दो हज़ार तेईस मंगलवार को शाम पाँच बजे नई दिल्ली स्थित होटल अशोक में माननीय प्रधानमंत्री जी की उपस्थिति में एन डी ए की बैठक होनी तय हुई है। इस बैठक में आप सादर आमंत्रित हैं। एन डी ए के महत्वपूर्ण साथी दल के रूप में आपकी भूमिका और आपका सहयोग गठबंधन को न सिर्फ मजबूत बनाता है बल्कि देश की विकास यात्रा को भी सुदृढ़ता प्रदान करता है। एन डी ए के साथी दलों की बैठक में आपकी उपस्थिति प्रार्थनीय है। इधर पिछले एक सप्ताह के दौरान यह दूसरा मौका है जब नित्यानंद राय ने चिराग से मुलाकात की है। इसके पहले पटना में दोनों की मुलाकात हुई थी और अब दिल्ली में दोनों जा मिले हैं। लोजपा सूत्रों की माने तो chirag paswan ने एन डी ए में शामिल होने के लिए कुछ शर्त भी रखी है, जिसमें है कि भाजपा उन्हें केंद्र की मोदी सरकार में मंत्री बनाने पर सहमत हो जाए। लेकिन चिराग जिन अन्य शर्तों पर अडिग बताए जा रहे हैं उसमें है लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस के दौरान बिहार में कम से कम छह संसदीय सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए सीट देना, बता दें कि इसके साथ ही हाजीपुर और नवादा सीट लोजपा रामविलास अपने कब्जे में चाहती है। वहीं चिराग की दूसरी शर्त है चाचा पशुपति कुमार पारस को लेकर। पशुपति और चिराग के बीच के वर्तमान में क्या रिश्ते हैं ये तो जग जाहिर है। ऐसे में चिराग चाहते हैं कि हाजीपुर सीट उन्हें मिले तो उनके चाचा का पत्ता साफ हो जाए। ऐसे में भाजपा को चिराग और पारस दोनों को एक साथ एन डी ए में रखने पर खासी मशक्कत करनी पड़ सकती है। ऐसा माना जा रहा है कि इस पर सहमति बनाने के लिए नित्यानंद राय मध्यस्थ की भूमिका निभा रहे हैं। जी हां, एक बार आपको फिर से बता रहे हैं कि बिहार में सियासी उठापटक की राजनीति के बीच भाजपा लोकसभा चुनाव से पहले खुद को हर हाल में मजबूत बनाने में जुटी हुई है। यही कारण है कि भाजपा के तरफ से एन डी ए के पुराने साथियों को वापस से साथ आने के लिए बुलावा भेजा जा रहा है। इसी कड़ी में लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan को अपने पाले में लाने के लिए भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने बुलावा भेजा है। इतना ही नहीं, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय भी नई दिल्ली स्थित चिराग के आवास पर उनसे मुलाकात किए। दोनों ने एक साथ डिनर भी किया है और इसी दौरान इनका एन डी ए में शामिल होने का डील भी फाइनल हो गया है।